नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में चर्चा करूंगा पॉपुलर के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, उत्तर भारत में पॉपुलर और यूकलिप्टस ये दो मुख्य पेड़ों की प्रजातियां हैं जो कि किसानों के द्वारा अपनी कृषि भूमि में agroforestry और फार्म फॉरेस्ट्री के रूप में उगाई जाती हैं। तो यूकलिप्टस के संबंध में मैं एक वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, करीबन एक हफ़्ता पहले। आज ये वीडियो बना रहा हूँ तो तारीख है 29 सितंबर, उनतीस सितंबर 2023 को ये पॉपुलर का वीडियो बना रहा हूँ और यूकलिप्टस का करीबन पाँच सात दिन पहले मैं अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें मुख्यतः मैंने ये टॉपिक डिस्कस किया था कि किसान भाइयों को अक्सर ये समस्या रहती है कि हमारे खेत में जो यूकलिप्टस या पॉपुलर लगाया गया है उसमें कितनी लकड़ी उपलब्ध है, वज़न कितना है। जो टिम्बर कंट्रैक्टर बोल दे वही सही है या किसानों को भी, किसान भाइयों को भी अपनी तरफ से वज़न आकलन करना चाहिए। तो मैं आज पॉपुलर के बारे में डिस्कस करूंगा कि आप खुद, किसान भाई खुद बड़ी आसान तरीके से वज़न के बारे में एक एस्टीमेट लगा सकते हैं ताकि कोई टिम्बर कंट्रैक्टर उन्हें बेवकूफ़ ना बना सके। तो सीधे मैं चलता हूँ अपने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे और वहाँ आपको जाके ये सारी चीज़ें समझाता हूँ। तो ये आज का विषय रहेगा किसानों के आर्थिक लाभ को सुनिश्चित करने के लिए उत्तर भारत में पॉपुलर की कृषि वानिकी फसल की वजन आकलन विधि, यानी कि आपके खेत में कितना पॉपुलर है और उसकी कितनी लकड़ी, कितना क्विंटल लकड़ी उपलब्ध है, ये आप अपने से खुद एस्टीमेट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो दो मैंने तस्वीरें लगाई हैं ये पॉपुलर है, क्योंकि सर्दियों में ये देखिए बिल्कुल पत्ते झड़ जाते हैं इसके, नीचे गेहूं की फसल लगी हुई है। और ये यूकलिप्टस है जिसके पत्ते एक पर्टिकुलर टाइम पे, निश्चित समय पे नहीं गिरते हैं, सारे साल गिरते रहते हैं, नए आते रहते हैं, लेकिन पॉपुलर में सर्दियों में इसके पत्ते गिर जाते हैं। और जहाँ तक हरियाणा, पंजाब या यूपी के तराई के इलाके या उत्तराखंड के मैदानी इलाकों का प्रश्न है, विमको द्वारा प्रायोजित बहुत सारे पॉपुलर के क्लोन्स हैं, वैरायटीज़ हैं, जैसे डब्ल्यू एटी थ्री, डब्ल्यू एक सौ नाइन, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह, एक सौ तेरह, ये बड़े प्रचलन में है, किसानों की ये मुख्य पसंद हैं। और इसके अलावा जी थ्री और जी फोर्टी एट ये दो क्लोन भी हैं जो कि किसान लोग काफ़ी उगाते हैं। और ये जो पॉपुलर का जो अपना पेड़ है, ये सैंडी लोम सॉइल में ज़्यादा आता है, यानी कि नदी किनारे जहाँ काफ़ी रेत उपलब्ध है और उसमें लोम क्वांटिटी भी काफ़ी मात्रा में है, जिसे हम सैंडी लोम कहते हैं, और वेल ड्रेन्ड सॉइल होनी चाहिए जहाँ पानी खड़ा नहीं होना चाहिए। तो उस तरह की मिट्टी में ये बहुत अच्छी तरह से आता है। और एलुवियल सॉइल, यानी कि जो नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी है, चाहे हमारे तराई के इलाके हैं यूपी के, या यमुना के पास जो ये यमुना नगर का इलाका है हरियाणा में, इसके अलावा सहारनपुर का इलाका है, आपका पंजाब में आपकी तीन प्रमुख नदियां हैं जो कि पंजाब से जाती हैं, जैसे सतलुज, रावी, ब्यास, उनके बीच के जो इलाके हैं, यूपी के तराई के इलाके हैं, और इसके अलावा उत्तराखंड के जो मैदानी इलाके हैं, वहाँ ये प्रजातियाँ काफ़ी फेमस हैं, किसानों के द्वारा लगाई जाती। तो ये मेरा मुख्यतः इस वीडियो का लक्ष्य है, उद्देश्य है कि टिम्बर कंट्रैक्टर्स के द्वारा, जो कि कुछ टिम्बर कंट्रैक्टर, सभी नहीं, किसानों को मिसगाइड कर सकते हैं कि भाई आपके खेत में इतनी पॉपुलर की लकड़ी उपलब्ध है, तो वो अंडर एस्टिमेट कर देते हैं क्वांटिटी को। तो किस और अंडर एस्टिमेट करेंगे तो ज़्यादा प्रॉफिट कंट्रैक्टर को जाएगा, किसान को कम पेमेंट आएगी, तो घाटा किसको होगा? किसानों को होगा। तो इसलिए मेरा ये वीडियो का बनाने का मुख्य उद्देश्य ये है कि कि किसान लोग खुद आकलन कर सकें कि मोटे तौर से कितनी पॉपुलर की लकड़ी उनके खेतों में अवेलेबल है, उपलब्ध है। देखिए, तो मेरा ये जो मैंने वीडियो बनाया है, ये उन साइंटिफिक आर्टिकल्स जो कि डिफरेंट वैज्ञानिकों ने तैयार किए हैं पिछले कुछ सालों में, उन्होंने आकलन किया है, रिसर्च पेपर्स के आधार पे है। साइंटिस्ट हैं, जैसे हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज है, आपका पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है आप पंजाब में, लुधियाना में, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार में है, और बहुत सारे स्टेट फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, आईसीएआर के और इंस्टीट्यूट्स हैं, आईसीएफआरई के इंस्टीट्यूट हैं। तो यहाँ के वैज्ञानिकों ने बहुत <coughs> मेहनत करके वेट टेबल बनाई है। वो वेट टेबल जो कि पॉपुलर पेड़ों के बारे में वजन बताती हैं, तो यानी कि उसके आपके खेत में कितनी ग्रीन टिम्बर उपलब्ध है। तो वो green timber weight tables Punjab और हरियाणा के बारे में, में बनाई गई हैं, उत्तर प्रदेश के बारे में बनाई गई हैं। तो मैं इस वीडियो में बेसिकली पंजाब और हरियाणा के बारे में बताऊंगा। तो ये तीन चार पेपर हैं जो मैंने कंसल्ट किए, इसके अलावा भी और कंसल्ट किए। तो इन पेपर्स को देखने के बाद मैंने ये निश्चय किया कि जो वेट टेबल्स हैं वो किसानों को इस वीडियो के के उपलब्ध माध्यम से मैं बताऊँ कि किस तरह से जो हमारे वैज्ञानिकों ने बहुत बढ़िया काम किया हुआ है और बेसिकली किसानों के लिए किया हुआ है, तो इसका वो उनको फ़ायदा उठाना चाहिए और कैसे उठाएं ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो किसान भाइयों, आपको गर्थ यानी कि आपको पेड़ों की गोलाई नापनी है। आपने छाती के सामने जो खड़े होकर के जो टेप लगा करके उसको पेड़ की गोलाई नापनी है, जिसे अंग्रेजी में हम गर्थ कह देते हैं या फिर GBH, girth at breast height. Breast height का मतलब छाती की लेवल पे आपको वो गोलाई नापनी है। इसे हम सिंपली जी भी कह देते हैं अंग्रेजी में, गोलाई। और उसके बाद हमें एवरेज गर्थ ले लेनी है। काफ़ी सारे पेड़ों को ना, का नाप लेना है। कितने पेड़ों का लेना है मैं अभी नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा। तो एवरेज गर्थ निकाल लेनी है, एवरेज गोलाई। उसके बाद एवरेज डायामीटर में कन्वर्ट कर लेना है, यानी कि व्यास कितना है आपका पेड़ों का। और उसके बाद फिर हम आगे वेट टेबल के ऊपर चलेंगे। तो पहले कि कितने पेड़ हमें सिलेक्ट करने हैं ताकि हम गोलाई नाप सकें। ये देखिए, ये मान लीजिए आपका एक किसान का चार पाँच एकड़ का प्लॉट है। पाँच एकड़ का मतलब हो गया दो हेक्टेयर, क्योंकि एक हेक्टेयर में लगभग ढाई एकड़ होते हैं। तो ये मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पे ये स्लाइड बनाई हुई है कि अगर पाँच एकड़ तक का प्लॉट है तो आप किसान भाई मिनिमम बारह पेड़ सिलेक्ट कर लें। मिनिमम है ये, इससे ज़्यादा ले लें तो और अच्छा है। और बारह पेड़ जैसे कि चारों साइड में दो दो ले लें और सेंटर में चार ले लें, तो टोटल बारह पेड़ हो गए पॉपुलर के। इससे ज़्यादा अगर पंद्रह ले लें, सोलह ले लें, बीस ले लें तो और अच्छी बात है, ज़्यादा एक्यूरेसी आएगी। तो ये पेड़ सिलेक्ट करने के बाद फिर हमें करना क्या है, ये मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा रहा हूँ कि भाई हमने बारह पेड़ सिलेक्ट कर लिए। एक मान लीजिए छः साल का पॉपुलर का आपका खेत है जहाँ छः साल के पॉपुलर हो गए हैं और चार एकड़ आपका एरिया है, और उसमें हमने बारह पेड़ सेलेक्ट कर लिए और उन बारह पेड़ों के पॉपुलर के पेड़ों का जो गोलाई है वो हमने ये ये नोट कर लिया। बड़ा सिंपल है, बारह की बारह रीडिंग हमने यहाँ लिख ली। तो क्योंकि बारह रीडिंग है तो इन बारह को ऐड कर दीजिए, जोड़ दीजिए और टोटल को आप बारह से भाग दे दीजिए, तो वो हमारा एवरेज गोलाई आ जाएगी, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं एवरेज गर्थ। तो एवरेज गर्थ आपकी आ गई, ये आ गई आपकी 67.82 यानी कि सड़सठ पॉइंट आठ दो सेंटीमीटर आपका एवरेज गोलाई आ गई, जो आपके खेत में उपलब्ध है, जो आपकी छः साल के यूकलिप्टस के पेड़ हैं। अब हमें इस गोलाई से एवरेज डायामीटर निकालना है। तो डायामीटर कैसे निकालेंगे उसको समझने के लिए पहले ये समझिए कि डाया गर गोलाई और डायामीटर में क्या रिलेशन है। देखिए, गोलाई तो आपकी ऐसे नापते हैं, ये ये फ़ोटो में आप समझ सकते हैं टेप के द्वारा, जिसे हम गर्थ एट ब्रेस्ट हाइट कहते हैं। और डायामीटर है, उसे अगर गर्थ को, गोलाई को तीन से भाग दे दें, वैसे तो ये पाई होता है तीन की जगह, पाई होता है बाईस बटे सात मैथमेटिक्स में, यानी कि three point one four one, लेकिन अपन तीन ही लेके चलते हैं सिंप्लिसिटी के लिए। तो अगर हम गर्थ को तीन से भाग दे दें तो वो हमारा डायामीटर आ जाएगा। डायामीटर कुछ नहीं है, ये आपका जो सेंटर से लेकर के दोनों परिधि पे ये लाइन बना दें तो ये आपका डायामीटर बन जाता है। तो अब क्योंकि हमने गर्थ निकाल दी थी, एवरेज गोलाई निकाली थी सड़सठ पॉइंट आठ दो सेंटीमीटर, इसको हमने तीन से भाग दे दिया तो ये हमारा आ गया बाईस दशमलव छः सेंटीमीटर। क्योंकि दशमलव छः है तो इसको हमने तेईस सेंटीमीटर मान लिया राउंड फिगर में, तो हमारा एवरेज डायामीटर आ गया तेईस सेंटीमीटर। तो अब हम तैयार हैं, अब हम एक पेड़, यानी कि ये रिप्रेजेंटेटिव एक पॉपुलर ट्री का एवरेज डायमीटर आ गया, जो कि आपके खेत में एवरेज डायमीटर को बता रहा है। तो अब अपन आते हैं टेबल के ऊपर, जो वैज्ञानिकों द्वारा बनाई गई है। तो पहली टेबल पंजाब स्टेट के लिए है। ये देखिए, ये टेबल में आपको पता लगेगा ग्रीन टिम्बर वेट टेबल, ये टेबल वन है for a single poplar tree for Punjab state. देखिए, वैज्ञानिकों ने ये बनाया हुआ है कि डायामीटर ब्रेस्ट हाइट, यानी कि एवरेज डायामीटर जो हमने कैलकुलेट किया वो है ये, उसकी रीडिंग है 10, 12, 14, 16 सेंटीमीटर, 18 सेंटीमीटर, 20, 22, 24, 26। और इनके अगेंस्ट ये जैसे 10 सेंटीमीटर आपका एवरेज डाया है तो ये आपका इकतालीस पॉइंट चार के जी वेट हो गया। 12 सेंटीमीटर एवरेज डाया है तो इसका वेट सिक्स, बासठ पॉइंट चार के जी हो गया। इस तरीके से, इसी तरीके से नीचे ये 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, ये सारे सेंटीमीटर में डायामीटर हैं, एवरेज डायामीटर, और इनके नीचे ये वजन लिखे हुए हैं। यानी कि जो 40 सेंटीमीटर अगर डाया है तो मैक्सिमम वजन उसका 1000 किलो पर पेड़ का आ जाएगा। यानी कि एक पेड़ का ये आपको वजन पता लग जाएगा किसके अगेंस्ट, एक पर्टिकुलर डायामीटर के अगेंस्ट। तो सबसे कम 10 सेंटीमीटर अगर एवरेज डाया है तो आपका उस पेड़ का वजन आएगा इकतालीस पॉइंट चार के जी, और सबसे ज़्यादा अगर 40 सेंटीमीटर आपका डायामीटर है एवरेज डायामीटर, तो उसका एक हज़ार पचानवे के जी आपका एक पेड़ का वजन है।
तो पंजाब ਕੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਸਾ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ। ਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਅਸੀਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਲਿਆ, ਆਪਣਾ ਐਵਰੇਜ ਡਾਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਐਵਰੇਜ ਡਾਇਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਇਹਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ बीच में ਆਏਗਾ, 22 ਤੇ 24 ਦੇ बीच में 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਡਾਇਆ ਆਊਗਾ। ਤੇ 22 ਦਾ 22 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਕੀ ਰੀਡਿੰਗ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੇਜੀ ਤੇ, ਔਰ 24 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦੀ ਪਤਾ ਹੈ। तो 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਰੀਡਿੰਗ ਹੋਏਗੀ weight ਕੀ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ बीਚ ਹੋਏਗੀ 260 ਕੇਜੀ ਔਰ 310 ਕੇਜੀ ਦੇ बीਚ। तो ਹੁਣ 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕੱਢੀਏ? ਤਾਂ 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦੀ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਨੂੰ 22 ਤੇ 24 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੀਡਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਲਿਓ। ਇਹ ਮੈਂ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ, Add weight values for 22 centimetre and 24 centimetre. ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਮੈਂ 260.4 ਕੇਜੀ ਤੇ 310.6 ਕੇਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? 22 ਦੀ 260.4, ਇਹ 24 ਦੀ 310.6। ਤੇ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਰੀਡਿੰਗਾਂ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਨਾਲ ਭਾਗ ਦੇ ਦਿਓ, ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਜਾਏਗਾ 286 ਕੇਜੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ 23 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਐਵਰੇਜ ਡਾਇਆ ਹੈ ਪਪੂਲਰ ਟਰੀ ਦਾ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਉਸ ਪੇੜ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਹੋਏਗਾ 286 KG, 286 KG. This is the weight for a single representative poplar tree of 23 centimeter in your agroforestry field. यानी कि आपके खेत में जो तेईस सेंटीमीटर का एवरेज डाया का पेड़ है, उसका एक पेड़ का वजन आपका आ गया दो सौ छियासी के जी। अब कितने पेड़ हैं आपके खेत में? ਜਿੰਨੇ ਪੇੜ हैं ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ। ਹੁਣ ਪੇੜ ਕਿੱਦਾਂ ਕਾਊਂਟ ਕਰਨੇ ਆ? ਦੇਖੀਏ, ਇਹ ਬੜਾ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਏਕੜ ਮੇਂ ਹੁੰਦੇ ਆ 43560 ਸਕੁਅਰ ਫੀਟ, ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੇਸਿੰਗ ਨਾਲ। अगर स्पेसिंग आपकी रखी है 10 फीट बाई 10 फीट, तो ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਊਗਾ 10 फीट बाई 10 फीट, तो ये अपना आ जाएगा लगभग 436 पेड़। ये 10 फीट बाई 10 फीट ਤੇ एक एकड़ में लगाए हुए हैं पॉपुलर पेड़, तो 436 पेड़ हो गए। ਜੇ 12 ਬਾਈ 12, ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ 12 ਬਾਈ 12 ਫੀਟ ਤੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਥੇ 12 ਬਾਈ 12 ਰੱਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਆ ਜਾਣਗੇ 302 ਬੂਟੇ, 302 ਪਾਪੂਲਰ ਦੇ ਪੇੜ ਤੇ ਬੂਟੇ। ਤੋ ਅਸੀਂ 12 ਬਾਈ 12 ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਵੇਖੋ, ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਿਆ ਇੱਕ 15 ਏਕੜ ਦਾ ਫਾਰਮ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ, ਕਿਸਾਨ ਭਾਈ ਦਾ 15 ਏਕੜ ਦਾ ਫਾਰਮ ਹੈ ਤੇ 12 ਫੀਟ ਬਾਈ 12 ਫੀਟ ਤੇ ਉਹਨੇ ਬੂਟੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਆ। ਤੇ ਟੋਟਲ ਬੂਟੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ ਪਾਪੂਲਰ ਦੇ? 302 ਗੁਣਾ 15, ਯਾਨੀ ਕਿ 4530। ਤੇ ਇੱਕ ਪੇੜ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕੱਢਿਆ ਸੀ 286 ਕੇ ਜੀ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ 4530 ਪੇੜਾਂ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? ਬਾਰਾਂ ਲੱਖ ਪਚਾਨਵੇਂ ਹਜ਼ਾਰ ਪੰਜ ਸੌ ਅੱਸੀ ਕੇ ਜੀ। ਇਸ ਨੂੰ 100 ਨਾਲ ਭਾਗ ਦੇ ਦਿਆਂਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਇੰਟਲ ਆ ਗਏ, ਯਾਨੀ ਕਿ 12955 ਕੁਇੰਟਲ। ਇੰਨਾ ਮਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਖੇਤ 'ਤੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਰੂਟ ਹੈਗੀ ਪੇੜਾਂ ਦੀ ਜੜ੍ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਉਹ ਇਸਮੇਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੀ ਲੱਕੜੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ 15 ਏਕੜ ਦਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਰਮ ਹੈ, ਖੇਤ ਹੈ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਲ ਹੋਏਗਾ 12955, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਲਗਭਗ 13000 ਕੁਇੰਟਲ ਮਾਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਤੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਟਿੰਬਰ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਹਾਂ ਬਈ ਤੇਰਾ ਐਸਟੀਮੇਟ ਕੀ ਹੈ? ਜੇ ਉਹ ਕਵੇ ਕਿ ਬਈ ਬਾਰਾਂ ਹਜ਼ਾਰ ਨੌ ਦੇ ਉਹਦਾ ਐਸਟੀਮੇਟ 12955 ਯਾਨੀ ਕਿ 13000 ਕੁਇੰਟਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈਗਾ, ਤੋ ਉਹਦਾ ਮੰਨ ਲਿਓ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਿਓ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਜਮ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। 13000 ਕੁਇੰਟਲ ਮਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 15000 ਬੋਲ ਰਿਹਾ, 18000 ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਲਿਓ, ਦੌੜ ਕੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਲਿਓ। ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਕਹਿ ਰਿਹਾ 10000, ਮੰਨ ਲਓ ਕਹਿ ਰਿਹਾ 8000 ਕੁਇੰਟਲ, ਤੋ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਬਈ ਤੇਰਾ ਐਸਟੀਮੇਟ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਿਗਿਆਨਿਕਾਂ ਦੇ ਵੇਟ ਟੇਬਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਤੋਂ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਮੁਤਾਬਿਕ 13000 ਕੁਇੰਟਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, 13000 ਕੁਇੰਟਲ ਹੀ ਤੇ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਟਿੰਬਰ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਨੂੰ ਕਿ ਬਈ 13000 ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਮੰਨਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨੇਗਾ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਊ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਈ ਭਾਈਓ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾ ਜੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਵਾਸਤੇ। अब आते हैं हरियाणा के farmers पे। हर ये है हरियाणा की टेबल। हरियाणा के किसान यानी कि जमुनानगर इलाके में या आसपास ਜਿਹੜੇ लगाए हुए हैं, जमुनानगर के आसपास आपके हो गए अम्बाला, कैथल, कुरुक्षेत्र, यहाँ पे ज़्यादा आपके पॉपुलर लगाते हैं। तो वही टेबल यहाँ पे है। इसकी वैल्यू अलग है थोड़ी सी, इसमें वज़न कम है, यानी कि पेड़ की ग्रोथ पंजाब इलाके में ज़्यादा है, हरियाणा के इलाके में कम है। यहाँ देखो 10 में यहाँ पंजाब वालों की वैल्यू थी इकतालीस पॉइंट समथिंग, हरियाणा की आ रही है तैंतीस। तो मैक्सिमम वैल्यू चालीस सेंटीमीटर डायमीटर पे हरियाणा की आ रही है नौ सौ चौंसठ, तो पंजाब की एक हज़ार तो ज़्यादा सी। तो ये टेबल है हरियाणा के लिए।
और वही रीडिंग हमारी होगी। मान लो हरियाणा में भी तेईस सेंटीमीटर एवरेज डायामीटर है तो वैल्यू होगी इन दोनों के बीच में। दो सौ इक्यावन पॉइंट नौ के जी और तीन सौ आठ पॉइंट तीन के जी के बीच में हमारी वैल्यू होगी, अगर तेईस सेंटीमीटर हमारा एवरेज डायामीटर है। तो वही मैं आपको बता रहा हूँ कि फिर तरीका वही है, बाईस और तेईस की जो वैल्यू है दो सौ इक्यावन पॉइंट नाइन और तीन सौ आठ पॉइंट तीन के जी, इनको ऐड कर दो और ऐड करने के बाद दो से भाग दे दो तो तेईस सेंटीमीटर जो एवरेज डाया है आपका उसकी वैल्यू आ जाएगी दो सौ अस्सी के जी। यानी कि आपका जो एवरेज डायामीटर का पेड़ है तेईस सेंटीमीटर डायामीटर का, उसके अगेंस्ट उसकी, उस पेड़ का वजन होएगा दो सौ अस्सी के जी। अब वही फार्मूला लगाओ, मान लो आपके एक, एक हरियाणा के किसान जो यमुनानगर का है, पंद्रह एकड़ का वही फार्म मान लेते हैं, उसने लगाए हुए हैं दस फीट बाई दस फीट पे, ये मान के चल रहे हैं। बारह फीट बाई बारह फीट है तो मैंने एग्जांपल आपको लास्ट पंजाब के केस में बता दिया, इसमें मान लो दस फीट बाई दस फीट लगाए हैं तो दस फीट पे दस फीट पे आपने आ जाएँगे चार सौ छत्तीस पेड़। कैसे आएँगे वो मैंने आपको पिछली से पिछली स्लाइड में बता दिया। तो पंद्रह एकड़ से कितने पेड़ हो जाएँगे, छः हज़ार पाँच सौ चालीस। ये देखो चार सौ छत्तीस आपके एक एकड़ में हो गए, अगर दस फीट बाई दस फीट की स्पेसिंग है तो पंद्रह एकड़ में हो गए छः हज़ार पाँच सौ चालीस। तो एक पेड़ का वजन है दो सौ अस्सी के जी, तो छः हज़ार पाँच सौ चालीस का हो जाएगा अठारह लाख इकतीस हज़ार दो सौ के जी, यानी कि अठारह हज़ार तीन सौ बारह क्विंटल। इसको आप के जी को सौ से भाग दे दोगे तो तो आपका क्विंटल में आ जाएगा, यानी कि लगभग अठारह हज़ार तीन सौ क्विंटल आ गया। तो हरियाणा के किसान भाइयों, आपने भी वही करना है। अब आप अपने कंट्रैक्टर से पूछिए कि बता भाई आपका क्या एस्टीमेट है। अगर वो अपना एस्टीमेट अठारह हज़ार तीन सौ क्विंटल से ज़्यादा का बताता है, बीस हज़ार बताता है, तो भाग के उसको हाँ कर दो, हाँ भाई बिल्कुल ठीक है। ये बताता है पंद्रह हज़ार क्विंटल, बारह हज़ार क्विंटल, तो उसे साफ साफ बता दो कि भाई अठारह हज़ार तीन सौ क्विंटल से घट नहीं मानेंगे, इतना तेरे को मानना पड़ेगा, क्योंकि ये साइंटिफिक एनालिसिस के ऊपर हमने एस्टीमेट निकाला है। तो इस तरह से किसान भाइयों, आप चाहे पंजाब के हों चाहे हरियाणा के हों, आप ये जो साइंटिफिक एनालिसिस है जो कि हमारे वैज्ञानिकों के द्वारा, रिसर्चर्स के द्वारा खजाना तैयार किया गया है, रिसर्च पेपर में उपलब्ध है, इसका फ़ायदा उठाइए और अपने वज़न का खुद आकलन कीजिए कि आपके खेत में कितना पॉपुलर की लकड़ी अवेलेबल है।
और भाइयों, किसान भरावो, आप नवीन जट्टन जी से भी संपर्क कर सकते हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं, विमको सीडलिंग आईटीसी लिमिटेड के इंचार्ज हैं, पंजाब के इंचार्ज हैं। और ये इनका ईमेल आईडी है, इसके माध्यम से आप उनको संपर्क कर सकते हैं। विमको सीडलिंग आपको पता है कि आईटीसी का एक हिस्सा है, यानी कि आईटीसी जिसका मेन ऑफिस हैदराबाद में है, इंडियन टोबैको कंपनी, वो agroforestry के फील्ड में भी काम करती है, बेहतर क्वालिटी के क्लोन farmers को अवेलेबल कराती है। तो मुख्य उद्देश्य ही उनका ये है कि किसानों को किस तरह से आर्थिक समृद्धि की ओर ले जाएं पेड़ों के माध्यम से। और इसके अलावा आप मेरे से भी संपर्क करना चाह कर सकते हैं, अगर कोई आपकी क्वेरी है तो बेहतर ऑप्शन आपके नवीन जट्टन रहेंगे और मैं भी उपलब्ध रहूँगा। ये ईमेल मेरा ईमेल आईडी है। और ये वीडियो मुझे आपसे ये निवेदन करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਫਾਰਵਰਡ ਕਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਭਾਈयों ਕੇ ਲਈ, ਭਰਾਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨੇ ਔਰ ਭਵਿੱਖ ਤੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਲਾਭਾਨਵਿਤ ਕਰਤਾ ਰਵਾਂਗਾ। तो विदा लेता हूँ, नमस्कार।